नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वक्त हो गया है Rajdharm का। Rajdharm में आज आपके सामने कोलकाता कांड का सबसे बड़ा सबूत रखने जा रही हूं। आज आपको सबूत के साथ ये बताऊंगी कि कैसे पीड़िता के मर्डर के 7 घंटे बाद भी पीड़ित परिवार से झूठ पर झूठ बोला गया। हर बार अलग-अलग थ्योरी रखी गई। आज मैं इसी का खुलासा करने जा रही हूं जिससे पूरा बंगाल हिल जाएगा। बंगाल ही नहीं बल्कि पूरा देश हिल जाएगा। बंगाल में इतना गुस्सा क्यों है? 90 सेकेंड की 3 कॉल से आपको समझना होगा कि ये गुस्सा, ये आक्रोश क्यों है। ये कॉल RG Kar medical college की असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ने डॉक्टर बेटी के मम्मी-पापा को किया था। डॉक्टर बेटी की मौत सुबह 3 से 4 बजे के बीच हुई, लेकिन मां-बाप को पहली कॉल गई दस बजकर तिरपन मिनट पर। पहली कॉल में यह बताया गया कि आपकी बेटी की तबीयत खराब है। पहले कॉल में लड़की के माता-पिता से झूठ बोला गया। थोड़ी ही देर में दूसरा कॉल किया गया, जिस कॉल में डॉक्टर बेटी के मां-बाप को बताया गया कि आपकी बेटी इमरजेंसी में भर्ती है। लेकिन झूठ की इंतहा तो देखिए कि एक के बाद एक दो कॉल किए और दोनों बार, दोनों बार झूठ बोला गया। तीसरे कॉल में कहीं जाकर यह बताया गया कि डॉक्टर बेटी ने सुसाइड कर लिया है। सच तब भी नहीं कहा। सबसे पहले मैं आपको कॉल सुनाती हूं। ये पहला कॉल है, गौर से सुनिएगा।
ওর একটু শরীরটা খারাপ হয়েছে, আপনারা কি একটু আসতে পারবেন ইমিডিয়েট?
কেন, কি হয়েছে কি?
ওর শরীরটা খারাপ, আমরা ভর্তি করাচ্ছি ওকে, আপনি কি ইমিডিয়েট একটু আসতে পারবেন?
কি হয়েছে কি সেটা বলবেন তো।
সেটা তো ডাক্তাররা বলবে আপনারা এলে। আমরা আমরা আপনার নাম্বারটা জোগাড় করলাম, করে জানালাম যে বাড়ির লোক হিসেবে আপনারা একটু তাড়াতাড়ি আসুন।
কি হয়েছে সেটা বলো না তুমি।
পেশেন্ট, পেশেন্ট শরীরটা খারাপ, ভর্তি হয়েছে হসপিটালে, বাকিটা আপনারা এলে ডাক্তার বলবে।
ওর কি জ্বর হয়েছে?
আপনারা একটু আসুন, চল- জলদি চলে আসুন, যত তাড়াতাড়ি পারবেন।
কেন, খুব আহ, স- স- অবস্থা খারাপ নাকি?
খুব অবস্থা খারাপ, হ্যাঁ খুব অবস্থা খারাপ, একটু তাড়াতাড়ি চলে আসুন। ওর একটু শরীরটা খারাপ হয়েছে, আপনারা কি একটু আসতে পারবেন ইমিডিয়েট?
पहली कॉल में आपने सुना कि फोन पर दूसरी तरफ से एक लेडी डॉक्टर की आवाज आ रही है जो पीड़िता के पिता को बार-बार ये कह रही है कि आप जल्दी से अस्पताल आ जाइए, आपकी बेटी की तबीयत बहुत खराब है। और पिता पूछ भी रहे हैं दूसरी तरफ से, नहीं हुआ क्या है, बात क्या है, बात बताइए। वो ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि कितनी तबीयत खराब है, आखिर हुआ क्या है। लेकिन उसके बाद फोन कट गया। 5 मिनट के बाद एक बार फिर से लड़की के पिता के उसी नंबर पर, उसी नंबर से कॉल आया।
मेडिकल कॉलेज के असिस्टेंट सुपर ने कहा कि उनकी बेटी को इमरजेंसी में भर्ती कराया गया है। अब आप सुनिए, ये दूसरा कॉल है।
ওনার অবস্থা খুবই খারাপ, ওনার অবস্থা খুবই খারাপ, আপনি যতটা তাড়াতাড়ি পারবেন চলে আসুন।
কি কি হয়েছে না সেটা বলো না।
ওটা তো ডাক্তার বলবে, আপনি একটু তাড়াতাড়ি চলে আসুন এখানে।
আপনি আপনি কে বলছেন বলুন তো?
আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট সুপার বলছি, আমি ডাক্তার বলছি না। এসে যোগাযোগ করুন।
ও কি হয়েছিল কি? ও তো ডিউটিতে ছিল।
আপনারা জলদি চলে আসুন যতটা তাড়াতাড়ি পারবেন।
आपने सुना उस असिस्टेंट सुपर ने क्या कहा? असिस्टेंट सुपर ऐसा नहीं कि कोई आम व्यक्ति होते हैं, उन्होंने भी डॉक्टरी की ही पढ़ाई की होती है, उन्हें कम से कम इतना तो पता चलता होगा नब्ज पकड़ने से कि व्यक्ति जिंदा है या मृत है। चोट के निशान देखने के बाद इतना तो पता चल रहा होगा कि कुछ नॉर्मल नहीं है, यहां पर कुछ अप्रत्याशित घटा है। आपको मैंने बताया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये पहले ही बता चुकी है कि सुबह तीन बजे से लेकर चार बजे के बीच में लेडी डॉक्टर की मौत हो चुकी थी। ये कॉल दस बजकर तिरपन मिनट पर परिवार के पास गया है। इसका मतलब यह है कि ये तो तय था कि उस डॉक्टर की मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद एक झूठ नहीं दूसरा झूठ और झूठ पर झूठ बोला गया, बार बार झूठ कहा गया। पहले कहा गया कि तबीयत खराब है, दूसरी बार कहा गया कि तबीयत बहुत खराब है, जल्दी आ जाइए, सुसाइड कमिट किया गया है। कितना झूठ कहा गया। और ये कह रहे कि मैं डॉक्टर नहीं हूं। अरे डॉक्टर नहीं है तो डॉक्टर से पूछ के फिर फोन करते। तीन से चार बजे के बीच में अगर किसी लड़की की मृत्यु हो गई है तो क्या वहां पर एक अस्पताल में किसी को यह नहीं पता चला कि उस डॉक्टर की मृत्यु हो चुकी है? और यह कहा जा रहा है कि उसने सुसाइड कमिट कर लिया है। पहले कहा जा रहा है कि उसकी तबीयत खराब हो गई है। क्यों भ्रमित करने की कोशिश की गई? कॉल रिकॉर्डिंग में यह साफ सुनाई दे रहा है कि पीड़िता के पिता पूछ रहे हैं कि आप कौन बोल रही हैं, तो दूसरी तरफ से आवाज आती है कि मैं मेडिकल कॉलेज की असिस्टेंट सुपर बोल रही हूं। वो ये कह रही है कि मैं डॉक्टर नहीं हूं। जब पीड़ित पिता उससे अपनी बेटी की बीमारी के बारे में पूछ रहे हैं तो वो ये कह रही है कि इस बारे में तो डॉक्टर ही बताएंगे। अरे तो डॉक्टर से पूछ के फिर कॉल कर लेते। बात तो सच बतानी ही नहीं थी, गुमराह करना था, भ्रमित करना था, इसलिए झूठ पर झूठ बोला जा रहा था। तमाम डॉक्टर्स से भरा पूरा एक अस्पताल, एक डॉक्टर के पास ये ये इख्तियार नहीं था कि वो खुद कॉल कर लेते। इस दौरान पीड़िता की मदर यानी कि उनकी मां की भी आवाज सुनाई दे रही है। इसमें वो कह रही है कि उसे क्या हुआ है, वो तो ड्यूटी कर रही थी। ये तो बात हुई दूसरी कॉल रिकॉर्डिंग की। अब मैं आपको तीसरी कॉल रिकॉर्डिंग सुनाती हूँ, जरा सुनिए तीसरी कॉल रिकॉर्डिंग। भ्रमित करने का काम किस तरीके से हुआ और इस रिकॉर्डिंग में साफ साफ यही लेडी असिस्टेंट सुपर जिसकी आवाज आपने पिछले दो रिकॉर्डिंग में सुनी, उसमें वो तीसरी बार ये कह रही है कि सुसाइड कमिट किया है आपकी बेटी ने। आप सुनिए जरा।
ওর একটু শরীরটা খারাপ হয়েছে, আপনারা কি একটু আসতে পারবেন ইমিডিয়েট?
কেন কি হয়েছে কি?
ওর শরীরটা খারাপ, আমরা ভর্তি করাচ্ছি ওকে, আপনি কি ইমিডিয়েট একটু আসতে পারবেন?
কি হয়েছে কি সেটা বলবেন তো।
সেটা তো ডাক্তাররা বলবে আপনারা এলে। আমরা আমরা আপনার নাম্বারটা জোগাড় করলাম, করে জানালাম যে বাড়ির লোক হিসেবে আপনারা একটু তাড়াতাড়ি আসুন।
কি হয়েছে সেটা বলো না তুমি।
পেশেন্ট পেশেন্ট শরীরটা খারাপ, ভর্তি হয়েছে হসপিটালে, বাকিটা আপনারা এলে ডাক্তার বলবে।
ওর কি জ্বর হয়েছে?
আপনারা একটু আসুন, জলদি চলে আসুন, যত তাড়াতাড়ি পারবেন।
কেন খুব আহ, স- স- অবস্থা খারাপ নাকি?
খুব অবস্থা খারাপ, হ্যাঁ খুব অবস্থা খারাপ, একটু তাড়াতাড়ি চলে আসুন। ওর একটু শরীরটা খারাপ হয়েছে, আপনারা কি একটু আসতে পারবেন ইমিডিয়েট? ওনার অবস্থা খুবই খারাপ, ওনার অবস্থা খুবই খারাপ, আপনি যতটা তাড়াতাড়ি পারবেন চলে আসুন।
কি কি হয়েছে না সেটা বলো না।
ওটা তো ডাক্তার বলবে, আপনি একটু তাড়াতাড়ি চলে আসুন এখানে।
আপনি আপনি কে বলছেন বলুন তো?
আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট সুপার বলছি, আমি ডাক্তার বলছি না। এসে যোগাযোগ করুন।
ওর কি হয়েছিল কি? ও তো ডিউটিতে ছিল।
আপনারা জলদি চলে আসুন যতটা তাড়াতাড়ি পারবেন।
आपने सुना किसी भी परिवार के लिए इस तरीके का कॉल कितना परेशान कर देने वाला होता है। उधर से उसके पिता बार बार इस लेडी ट्रेनी डॉक्टर जिसका मर्डर किया गया, रेप किया गया, उसके पिता परेशान है, बार बार पूछ रहे हैं हुआ क्या है, बताओ तो, बताओ हुआ क्या है, क्या हुआ है मेरी बेटी को। पीछे से माँ की आवाज आ रही है कि नहीं वो तो ठीक थी, काम पर थी, क्या हो गया। और वो ये कह रहे हैं कि जो भी हुआ है वो डॉक्टर बताएंगे, मैं डॉक्टर नहीं हूं, मैं तो असिस्टेंट सुपर हूं। अरे सारे डॉक्टर कहाँ गए थे और असिस्टेंट सुपर क्यों झूठ बोल रही है, किसने उसे झूठ बोलने के लिए कहा? आपने सुना मेडिकल सुपरिटेंडेंट बता रही है कि लड़की ने सुसाइड कर लिया। उसने कैसे तय किया सुसाइड किया है? उसे कैसे पता? अगर वो डॉक्टर नहीं है तो एक असिस्टेंट सुपर को कैसे पता कि सुसाइड किया है? वो झूठ बोल रही थी और वो भी ये जानती थी। आप सुनिए झूठ के इंतहा। वो ये बता रही है कि लड़की की मौत हो गई है, पुलिस वहीं पर मौजूद है, वो ये कह रही है ये सुसाइड है। आप सुनिए,
আহ, উনি সুসাইড করেছেন হয়তো বা কিছু মারা গেছেন। আহ, পুলিশ রয়েছে, আমরা হসপিটালে সবার সামনেই রয়েছি, ফোন করছি। আপনার
सुसाइड कर लिया है, अवस्था बहुत खराब है, किस तरीके की गोलमोल बातें हैं ये। अगर सुसाइड कर लिया है तो इसका मतलब कि वो मृत है। अगर सुसाइड कर लिया है तो हालत खराब नहीं हो सकती, फिर तो वो मृत ही कही जाएगी। लेकिन अगर किसी ने इशारा दे दिया है कि भ्रमित करना है तो अगला तो वही करेगा ना, वही उस असिस्टेंट सुपर ने किया।
आपको बता दें कि वो बार बार जो भी बातचीत हो रही है वो ये बता रही है कि यहाँ पर पुलिस मौजूद है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर फैमिली को झूठ क्यों बोला गया, वो भी तब जब सुबह करीब 3 से 4 बजे के बीच में रेप के बाद मर्डर हो चुका था। अब मैं आपको पीड़िता के माता और पिता का वो बयान सुनाती हूं जो उन्होंने IndiaTV पर एक्सक्लूसिव इंटरव्यू के दौरान पूरे कॉल के बारे में बताया था। आप सुनिए माता पिता का क्या कहना था IndiaTV पर एक्सक्लूसिव।
मेरा फोन में फोन आया, आपका लड़की का तबीयत खराब है, आप लोग जल्दी चलाइए। हम लोग, हम लोग बार बार पूछे क्या हुआ क्या हुआ, वो लोग कुछ ऐसा कोई अच्छा बात नहीं बोला।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फोन काट दिया। उसके बाद फिर हम फोन किया, क्या मेरा लड़की का क्या हुआ?
हम्म।
वो बोलता है उसका तबीयत खराब है, हम इमरजेंसी में ले जा रहा है, और डॉक्टर लोग बोलेंगे क्या हुआ है, हमको डॉक्टर है क्या बोलेंगे हम, ऐसे बोला।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद लाइन काट दिया।
हम्म।
फिर जब हम लोग गाड़ी निकल लेके निकल पड़ने के लिए तैयार हो रहा था, वो प-, चार पाँच मिनट के अंदर ही ड्राइवर पास वापस पास में ही रहता है।
कितने बजे?
हम लोग तो उस टाइम में हमको दिमाग खराब हो गया, जल्दी जल्दी कर रहा था।
हम्म। हम्म।
<coughs> गाड़ी में बैठा, फिर फोन आया कि आपका लड़की सुसाइड कर दिया।
हम्म।
हम सु-, असिस्टेंट सुपर बोल रहा है जो आपका लड़की लगता है सु-, सुसाइड कर दिया।
हम्म।
और उसका मान रोने लग गया। हमको तो अंदर में क्या हो रहा चल रहा था हम किसी को नहीं बता पाएंगे।
हम्म। ये दोनों फोन किसके आए थे? पहला फोन डिपार्टमेंट में किसने किया था?
प-, तीन बारी जो जिसके साथ बात हुआ एक ही लड़की है, असिस्टेंट सुपर ही है।
हम्म। असिस्टेंट सुपर।
उसका बाद हम लोग जा रहा था, मिनट दस बाद एक आदमी ने फोन किया था, आप लोग आ रहा है? हमें है आ रहा है, ठीक है ठीक है जल्दी आ जाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद हम लोग तो पहुंचे उधर बारह बजे, बारह पाँच दस, बारह बजे के पाँच दस मिनट में पहुंचा। अंदर में ले गया हमको डिपार्टमेंट में।
हम्म।
डिपार्टमेंट के जि-, जाके हम बोला हम लड़का, हम पहले लड़की को देखेगा, वो लोग बोलते नहीं नहीं इधर बैठिए, तदंत चल रहा, चल रहा है।
हम्म।
और किसी ने वो हमको एक इधर ले जाए उसको इधर ले जाए, ये सब चल रहा था।
हम्म।
ऐसे ऐसे चल चल के प्राय तीन घंटे के बाद, तीन साढ़े तीन घंटे के बाद वो हर सेमिनार हॉल का अंदर हम लोगों को ले गया। उस टाइम में फिर जो सीपी है उन्होंने हमको बिठा, फिर बैठे बैठे इधर बैठे, बहुत माने क्या बोले हम लोग का घाव पर म-, मलहम पट्टी लगाने का कोशिश कर रहा था उस टाइम में। सब हॉस्पिटल का आदमी कोई हम एक, एक आदमी को देखा था और किसी ने हमसे बात भी नहीं किया।
सोचिए जरा, किसी ने, अ, इन माता पिता से बात भी नहीं की। इतने लोग उस अस्पताल में मौजूद थे। अगर वाकई में जो दावा किया जा रहा था कि सुसाइड हो गया है, तबीयत बहुत खराब है, वहां पर उन्हीं की अपनी एक साथी थी, ऐसी अवस्था में थी, किसी ने बचाने की, मरहम पट्टी करने की, किसी चीज की भी तो कोशिश नहीं की, क्योंकि सब जानते थे वो लेडी ट्रेनी डॉक्टर तो मर चुकी है, अब इस दुनिया में नहीं रही है, लेकिन झूठ पर झूठ बोला जाता रहा। लेडी ट्रेनी डॉक्टर के रेप और मर्डर केस में शुरुआत से ही ममता की पुलिस पर सवाल उठ रहे हैं। बंगाल पुलिस में 38 साल तक काम करने वाले पूर्व इंस्पेक्टर ने केस में पुलिस की कार्रवाई पर बहुत गंभीर सवाल खड़े किए हैं। पूर्व इंस्पेक्टर अरिंदम आचार्य ने कहा कि पुलिस ने सबसे पहले तो केस में जांच करने में देरी की। उन्होंने शाम को पोस्टमार्टम कराए जाने पर भी सवाल उठाए। अरिंदम आचार्य ने कहा कि क्राइम सीन से सबूतों को मिटाने की कोशिश हुई। क्राइम सीन के बावजूद सेमिनार हॉल के पास बना हुआ रूम और बेसिन आखिर क्यों तोड़ा गया? अरिंदम आचार्य ने वारदात के बाद पीड़ित के मां-बाप को जानकारी दिए जाने पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि पीड़ित के मां-बाप से बार-बार झूठ बोला गया और ये एक प्री प्लान्ड मर्डर है, प्री प्लान्ड मर्डर।
RG कर में डॉक्टर बेटी के साथ जो कुछ भी हुआ उसका सच पूरा देश जानना चाहता है। इस सीबीआई इस पूरे मामले में जांच कर रही है, लेकिन इस बीच 38 साल पुलिस में काम करने वाले इंस्पेक्टर के पद पर काम करने वाले अरिंदम आचार्य तमाम बड़े खुलासे कर रहे हैं। उनका कहना है कि कोलकाता पुलिस ने इस पूरे मामले में बहुत कुछ छिपाने की कोशिश की है, बहुत कुछ बदलने की कोशिश की है और जो जांच की है वो कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में खड़ी होती है। अरिंदम आचार्य इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम पूछते हैं। सर, आपने तमाम पोस्टमार्टम पे सवाल खड़े किए, तमाम चीजों पे सवाल खड़ा किया कि कोलकाता पुलिस ने सही से जांच नहीं की। आप 38 साल पुलिस में रहे, आपने तमाम इन्वेस्टिगेशन ऐसे किए हैं, क्या-क्या कोलकाता पुलिस ने इसमें गलतियां की हैं?
देखिए, फर्स्ट थिंग इज दिस, हम तो उसको सीडी नहीं देखा है। जो बात बोलेंगे वो पेपर, टीवी और in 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 exchange of some information with the student of RG Kar hospital. उससे जो बात हुआ था हमारा टेंथ अगस्त में, at that time he was, all of them were crying. Now I am telling you जो क्या हो रहा है, जो हम पुलिस में नौकरी किया है, इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस, हम भी इन्वेस्टिगेशन किया है और हमारा सबॉर्डिनेट को भी इन्वेस्टिगेट करके दिया है with some guideline. Police as per the guideline, as per the guideline of Indian Penal Code, CrPC and Evidence Act, ये हमको मान्य होगा। तो ये तीनों गाइडलाइन क्या होता है as per the Indian Constitution article 226 and 32। बात यह है, आठ तारीख में, आठ एट्थ अगस्त, वो लड़की क्या किया, 36 आवर्स वो सर्विस दिया है। उसको बाद और रिजुविनेशन ऑफ एनर्जी, मतलब उसको रेस्ट करने के लिए वो गया था। नौ तारीख में पहले इंफॉर्मेशन मिला है पुलिस को, और जो आप देखा है, हम आप आपको देख के बता देते हैं, एकदम करेक्ट रिपोर्ट बोल देते हैं। पुलिस आते आते हैं, देखिए ये क्या हुआ नौ तारीख में आपने दस दस में मॉर्निंग दस दस में पुलिस के पास फर्स्ट इंफॉर्मेशन आया था। वो पुलिस वहाँ गया था, कहा ये क्या हुआ है जे दोपहर माने नून ग्यारह ग्यारह वन फोर्टी फाइव में वो यूटी के स्टार्ट किया।
कोलकाता में हड़ताली डॉक्टर्स और ममता सरकार एक बार फिर आमने सामने है। हड़ताली डॉक्टर्स ने मुख्यमंत्री mamata banerjee के काम पर लौटने की अपील को ठुकरा दिया, या आप यूं कहें कि जो धमकी वो देने की कोशिश कर रही थी बातों बातों में, उसको दरकिनार कर दिया। आज 19वें दिन कोलकाता में जूनियर डॉक्टर्स की हड़ताल जारी है। एक बार फिर जूनियर डॉक्टर्स आज मार्च निकालेंगे। mamata banerjee ने हड़ताली डॉक्टर्स से काम पर लौटने की अपील की थी, लेकिन आज भी जूनियर डॉक्टर्स का काम ठप रहा, वो नहीं लौटे काम पर। आपको बता दें कि 8 से 9 अगस्त की रात को RG Kar medical college में ट्रेनी डॉक्टर के रेप के बाद बेरहमी से जो कत्ल किया गया, उसके बाद से जूनियर डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं। वो काम पर नहीं लौटना चाहते। आज उनके हड़ताल का 19वां दिन हो गया। वो अपने लिए सुरक्षा की मांग कर रहे हैं। mamata banerjee ने कल हड़ताली जूनियर डॉक्टर्स से वापस काम पर लौटने की अपील की थी। हालांकि इस दौरान उन्होंने इशारों में धमकी दे दी थी। mamata banerjee ने जो कहा था वो जरा शब्दों में आपके सामने रख देती हूं। mamata banerjee ने कहा था कि अगर वो हड़ताली डॉक्टर्स पर एफआईआर दर्ज कराती हैं तो उन डॉक्टर्स का भविष्य खराब हो जाएगा, विदेश जाने का चांस खत्म हो जाएगा, पासपोर्ट नहीं मिलेगा, वीजा नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि वो हड़ताली डॉक्टर्स पर एक्शन नहीं लेना चाहती। अगर भाई वो एक्शन लेना नहीं चाहती हैं तो इस तरीके की बातें कर क्यों रही हैं? वो अगर एक्शन नहीं लेना चाहती हैं फिर वो ये बातें क्यों कह रही हैं? उन्होंने कहा कि अगर वो एक्शन ले लेती हैं तो फिर डॉक्टर्स का पूरा जीवन खराब हो जाएगा।
আজকেও জুনিয়র ডাক্তারদের মিছিল আছে, আমি চাই তারা ভালো করে।
सुप्रीम कोर्ट ने पिछले दिनों कहा था, राज्य सरकार को ये पावर दी थी कि हड़ताली डॉक्टरों पर एक्शन लें। मैं एक्शन नहीं लेना चाहती क्योंकि मैं उनका भला चाहती हूँ। अगर मैं उन पर एफआईआर करती हूँ तो उनका भविष्य खराब हो जाएगा, विदेश जाने का चांस खत्म हो जाएगा, पासपोर्ट नहीं मिलेगा, वीजा नहीं मिलेगा। अगर मैं उन पर एक्शन लेती हूँ तो उनका पूरा जीवन खराब हो जाएगा। मैं ऐसा नहीं करना चाहती हूँ। हमारी सरकार मानवीय संवेदनाओं को समझती है। मानवता के लिए हम लोग और डॉक्टर तैयार करना चाहते हैं।
মানবিক মুখ আছে, মানবিক মুখ দিয়ে আমি আরো ডাক্তার তৈরি করতে চাই।
इधर आईएमए ने RG Kar medical college के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष की सदस्यता रद्द कर दी है। साथ ही उनके दफ्तर के बाहर सुरक्षा भी कड़ी की गई है।
जूनियर डॉक्टर्स की मांग बिल्कुल क्लियर है कि पीड़िता को इंसाफ मिले और उनको सुरक्षा मिले, तभी वो काम पर वापस लौटेंगे। हालांकि मुख्यमंत्री mamata banerjee ने इसका आह्वान करते हुए कहा है कि डॉक्टर्स के ऊपर वो कंप्लेंट और एफआईआर नहीं करना चाहती ताकि उनका भविष्य खराब ना हो। डॉक्टर से अपील है कि वो वापस अपने काम पर लौटें, लेकिन डॉक्टरों ने दो टूक शब्दों में इसमें क्लैरिटी दे दी है। वहीं दूसरी तरफ आईएमए ने एक बड़ा फैसला लेते हुए डॉक्टर संदीप घोष की जो सदस्यता है आईएमए के साथ उसको रद्द कर दी है और इसको देखते हुए अब यहां पर उनके ऑफिस के बाहर हाई सिक्योरिटी तैनात कर दी गई है। इसी के सेकंड फ्लोर पर उनका ऑफिस है। यहां पर सीआईएसएफ और कोलकाता पुलिस के जवानों को तैनात किया गया है। उनके ऑफिस के बाहर बहुत सारे पोस्टर्स लगा दिए गए हैं। कहा है जस्टिस चाहिए, न्याय चाहिए, पीड़िता के लिए इंसाफ चाहिए। सीबीआई इस पूरे मामले की जांच कर रही है, तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने भी इस मामले को आगे ले जाने का, ताकि जो इस हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेज के अंदर अनियमितताएं हैं उसके खिलाफ वो जांच कर सके, इसकी तैयारी कर ली है। इस समय ओपीडी और इमरजेंसी सर्विसेज जो सीनियर डॉक्टर्स हैं वो इसको देख रहे हैं, लेकिन जूनियर डॉक्टर्स पूरी तरह से स्ट्राइक पर हैं और आज ये उन्नीसवां दिन है।
इधर mamata banerjee के प्रधानमंत्री मोदी को धमकी देने वाले बयान पर बंगाल की सियासत गर्मा गई है। mamata banerjee के खिलाफ केंद्रीय मंत्री और पश्चिम बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष सुकांतो मजूमदार ने देश के होम मिनिस्टर को लेटर लिखा और कार्रवाई करने की मांग की है। उन्होंने mamata banerjee के बयान को उकसाने वाला बताया। साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री mamata banerjee से इस्तीफे की मांग की। बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी ने भी mamata banerjee पर अटैक किया। उन्होंने कहा कि अब ममता खुलेआम धमकी दे रही हैं। दरअसल mamata banerjee ने कल कहा था कि अगर बंगाल में आग लगी तो असम भी नहीं बचेगा, नॉर्थ ईस्ट नहीं बचेगा, उत्तर प्रदेश नहीं बचेगा, बिहार नहीं बचेगा, झारखंड नहीं बचेगा, उड़ीसा भी नहीं बचेगा और दिल्ली भी नहीं बचेगा। प्रधानमंत्री की भी कुर्सी हिला दूंगी। इसे लेकर ही अब बीजेपी उन पर पलटवार कर रही है।
mamata banerjee अगर ये कह रही हैं, आप पर सीरियस एलिगेशन लगा रही हैं, क्या इसका मतलब आप निकाल रहे हैं? क्यों ऐसा कह रही हैं वो कि आप लोग पश्चिम बंगाल को जलाना चाहते हैं?
देखिए, पश्चिम बंगाल की जनता ये जो RG कर की घटना घटी है इससे बहुत दुखित है और उसके बाद से जनता बीजेपी नहीं, बीजेपी को छोड़ के भी BJP as chief political opposition party, BJP अपना काम कर रही है और करेगा भी, लेकिन आम जनता इस सरकार से इतना रूठ गई है, इतना ऊब गई है और इस घटना को केंद्र करके जो आउट बस्ट हुआ है, जो जनता की जो, आ, जो विरोध हर जगह में, वो कैंडल मार्च से लेकर जुलूस से लेकर एक के बाद स्टूडेंट्स लोग भी सड़क पर उतर गए हैं, इससे mamata banerjee बहुत भयभीत है और इसी के कारण mamata banerjee जब भयभीत हो गई, उनके मुंह से कल जो चीज़ें निकली है वो बहुत चिंताजनक बातें हैं। एक संविधान का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ओथ लेने वाली एक महिला मुख्यमंत्री अपने पद पर बैठे हुए, बैठे रहते रहे रहते हुए अगर ऐसी बात करती है कि हम नॉर्थ ईस्ट को टॉपल करेंगे, ये तो मैं समझता हूँ कि ऐसी भाषा है जो भाषा कुछ दिन पहले बांग्लादेश में जमात के लोग यानी एंटी इंडिया वाले लोग वो बोल रहे थे। आज ये शर्म की बात है हमारे लिए भी कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री की, आदरणीय मुख्यमंत्री जी की भाषा बानी जमात के साथ मैच कर रही है, सेम पिच पे एक साथ चल रही है। और ये सब बातें पाकिस्तान भी कहती है। ये बहुत चिंताजनक बात है, इसलिए मैंने गृह मंत्री जी को लेटर लिखा।
आपने जो चिट्ठी लिखी है गृह मंत्रालय को, उसमें क्या मांग आपकी तरफ से की गई है? mamata banerjee के खिलाफ क्या एक्शन आप लोग मांग रहे हैं?
देखिए, इंटरवेंशन होना चाहिए और मैं तो लीगल कंसल्टेशन भी ले रहा हूँ। अगर मेरे मेरे लॉयर्स, मेरे एडवोकेट जो हैं उनसे मैं कंसल्ट कर रहा हूँ। अगर इसमें अगर हम जा सकते हैं तो हम कोर्ट भी जाएंगे। हम।
डॉक्टर बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए कोलकाता में कांग्रेस भी प्रदर्शन कर रही है। कांग्रेस भी जल्द से जल्द इंसाफ की मांग कर रही है। इस दौरान कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने मुख्यमंत्री mamata banerjee पर बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि mamata banerjee सबूत मिटाने के लिए मदद करती हैं तो दूसरी तरफ फांसी की बात भी करती है।
डॉक्टर्स के लिए उन्होंने कहा कल मंच के माध्यम से कि वो चाहती तो एफआईआर दर्ज कर सकती थी उन डॉक्टर्स के खिलाफ जो कि अब काम पर नहीं जा रहे हैं। वो कह रही हैं कि लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोलकाता जलेगा तो पूरा देश में अलग-अलग राज्य हैं वो भी जलेंगे।
<clears throat> देखिए, डॉक्टर्स जो काम करना जरूरी है वो करते हैं, लेकिन mamata banerjee धीरे धीरे डॉक्टर लोगों को बंगाल की जो आंदोलन में शामिल हुई है उन लोगों को डराना धमकाने की कोशिश कर रही है। <clears throat> और इसके साथ साथ बंगाल के आम लोगों के साथ, जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे मरीजों ने हॉस्पिटल में आते हैं, ओपीडी में आते हैं, इन लोगों के साथ डॉक्टर को एक टकराव की स्थिति पैदा करने के लिए ये कोशिश कर रही है, ठीक नहीं, क्योंकि डॉक्टर शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन कर रहे हैं और सारे हॉस्पिटल के अंदर जो जो इमरजेंसी सर्विस देना जरूरी, जरूरी महसूस करते हैं, सब सर्विस दे, दे रहे हैं, ऐसा नहीं, लेकिन वो डराना चाहते हैं, धमकाना चाहते हैं, क्योंकि वो जुलूस निकालते हैं, रोजाना सरकार के ऊपर ये दबाव डालते हैं कि जो दोषी हो, ये दोषियों को आप हिरासत में लिया करो, हम, हमें न्याय दो, इंसाफ दो। डॉक्टर की मांग सिर्फ यही है, इंसाफ देना चाहिए, बस इससे ज्यादा डॉक्टर कुछ नहीं करते।
वो कह रहे हैं प्रेसिडेंट रूल की तरफ, या फिर वो ये भी कह रहे हैं कि हम खुद ये अध्यादेश लाएंगे, अगर गवर्नर नहीं सुनते तो हम उनके खिलाफ प्रदर्शन करेंगे।
अध्यादेश, अध्यादेश, अध्यादेश लाने में कोई दिक्कत नहीं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, जो क्रिमिनल लॉ है और ये कॉन्करेंट लिस्ट में है, ये 245 आर्टिकल के तहत ये ला सकते, जैसे कि महाराष्ट्र में मकोका लाए गए थे। लेकिन बात यह है कि हमारे देश में जो कानून व्यवस्था है, इसमें किसी को अगर फांसी पे चढ़ाना है तो उसके लिए सारे जगह खाली पड़े हैं, बहुत सारे।
आपने देखा कोलकाता में lady doctor rape murder case में सच छिपाने की कोशिशें बार बार हुई। कोलकाता से सैकड़ों किलोमीटर दूर उत्तर प्रदेश में भी एक ऐसा ही मामला सामने आया है। इसमें पुलिस और प्रशासन पर सच छिपाने का आरोप लग रहा है। मैं बात कर रही हूं उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद की, जहां एक पेड़ से दो लड़कियों के शव मिलने के बाद बवाल मचा हुआ है। इस पर जमकर सियासत हो रही है। विपक्षी दल सवाल उठा रहे हैं कि पूरे मामले में यूपी सरकार आखिर चुप क्यों है। अखिलेश यादव ने तो समाजवादी पार्टी का एक डेलीगेशन आज फर्रुखाबाद भेज दिया है। राहुल गांधी ने भी योगी सरकार पर अटैक किया है। साथ ही दोनों लड़कियों के पिता ने हत्या का आरोप लगाया है। तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। इस घटना में अब एक यू टर्न आ गया है। दोनों लड़कियों के पिता अपने बयान से ही पलट गए हैं। उन्होंने पुलिस पर जो आरोप लगाए थे उस पर ही अब सफाई दे दी है। मैं आपको उनकी सफाई जरूर सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि आखिर फर्रुखाबाद में हुआ क्या। यहाँ पर दरअसल जन्माष्टमी के अगले ही दिन दो दलित लड़कियों के शव पेड़ से लटके हुए मिले। पूरे इलाके में सनसनी हो गई। पूरे देश में महिलाओं पर अत्याचार को लेकर बवाल मचा हुआ है, लेकिन विपक्ष भी इसे अपने लिए एक बड़ा राजनीतिक मुद्दे के तौर पर भुनाना चाहता है और इसलिए अखिलेश यादव हो या राहुल गांधी हो, दोनों योगी सरकार पर अटैकिंग मोड पे है। अखिलेश यादव ने पूछा सीएम योगी आदित्यनाथ से, योगी सरकार क्या छिपाना चाहती है। विपक्ष को इसलिए बोलने का मौका मिला कि पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद इसे खुदकुशी का केस करार दे दिया। दोनों लड़कियों के पिता ने कहा कि यह खुदकुशी नहीं बल्कि मर्डर का केस है। सवाल ये उठाया गया कि इतनी जल्दबाजी आखिर क्या थी कि इन दोनों लड़कियों का आ, का अंतिम संस्कार कर दिया गया। तो ये तमाम सवाल इसलिए थे क्योंकि लड़कियों के पिता ये आरोप लगा रहे थे कि ये मामला हत्या का है। दोनों लड़कियों के पिता ने पुलिस और प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाया। उनका पहला आरोप तो ये था कि ये खुदकुशी नहीं बल्कि मर्डर है। ये आरोप लगा रहे थे कि शरीर पर चोट के निशान हैं, शरीर पर कांटे लगे हैं, बेल्ट से पिटाई के निशान हैं, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इसे खुदकुशी का केस बताया गया। अब इन्हीं परिवार वालों का कहना यह है कि उनकी मानसिक हालत ठीक नहीं है, इसलिए उन्होंने ऐसा बयान दे दिया है।
दोनों लड़कियों के पिता का दूसरा आरोप यह था कि उन्हें शव तक ठीक से देखने को नहीं दिया गया। प्रशासन ने हड़बड़ी में ही अंतिम संस्कार कर दिया, लेकिन उन्होंने ये आरोप भी वापस ले लिया। उनका कहना है कि अंतिम संस्कार उनके परिवार ने किया, पुलिस ने कोई जोर जबरदस्ती नहीं की। पुलिस पर तीसरा आरोप यह है कि शरीर पर चोट के निशान आखिर आए कहां से, इसका जवाब ना तो पुलिस दे पा रही है और ना ही प्रशासन के पास है। लेकिन दोनों लड़कियों के पिता ने एक साथ अपनी सफाई दे दी। इस दौरान एक लड़की के पिता बैठे थे और दूसरी लड़की के पिता ने मीडिया को बयान जारी किया। इसमें वो ये कह रहे हैं कि उन्हें पुलिस से कोई शिकायत नहीं है।
गया है वो मैंने अपने द्वारा किया, मैं स्वयं लेके गया हूँ। समाज के लोग थे, अधिकारी भी वहाँ सब मौजूद थे और जो भी मतलब वहाँ पे मतलब हमारे दोनों बच्चों ने मिलके वहाँ पे दाह संस्कार किया, लड़कियों में आग लगाई। उसके बाद में ये जो मीडिया पर खबर रिलेशन में इनके घर में हमारे छोटे भाई के यहाँ आई थी, वो औरतों ने जो बाइट दी है कि हमको मिट्टी नहीं दिखाई गई है और मतलब ये मिट्टी नहीं दिखाई गई है, ये मतलब हमको दिखाई नहीं, मिट्टी ये अपने आप ले गए, अपने आप जलाई है, ये इनकी बाइट गलत है, ये मीडिया वाले चला रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। और हमने कोई तहरीर नहीं दी है जो पुलिस मतलब हमारी मुकदमा को लिखे। एक तहरीर हमने दी थी पोस्टमार्टम में, पोस्टमार्टम हमारा हो गया है, हमारा दिमाग इस समय संतुलन नहीं है। हम विचार कल सुबह संतुलन होके कल जब हम एफ आई आर मतलब दे सकते हैं रिपोर्ट करने के लिए, अज्ञात में अज्ञात में जो भी होगा जैसा होगा। और उसके बाद में हमें आप लोगों के अंदर पुलिस वालों को कोई शिकवा नहीं है। ये जो मीडिया चला रही है आधी खबर आधी से ज़्यादा झूठ है जो उनको पुलिस वालों के ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है।
अब ये सवाल उठ सकता है कि आखिर दोनों लड़कियों के पिता अपने बयान पर क्यों पलट गए? क्या वारदात के बाद भावनाओं में बहकर उन्होंने अपने पहले आरोप लगा दिए थे या फिर किसी दबाव में पुलिस को अब क्लीन चिट दे रहे हैं? पहले झूठ था या अब झूठ है? पहले दबाव में थे या फिर अब दबाव में है? ये तो बाद ही में साफ होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूं कि फर्रुखाबाद में आखिर हुआ क्या। फर्रुखाबाद के भगवतीपुर गांव में जन्माष्टमी के दिन दो लड़कियां झांकी देखने के लिए मंदिर के लिए निकली। दोनों देर रात तक जब घर नहीं लौटी तो घर वालों ने खोजबीन करनी शुरू कर दी। दोनों के शव गांव के बाहर ही एक पेड़ से लटके हुए थे और ताज्जुब की बात यह है कि एक ही चुन्नी से लटके हुए थे। पुलिस ने दोनों के शव को अपने कब्जे में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। दोनों ही लड़कियां दलित परिवार से हैं और दोनों दोस्त थीं। एक की उम्र 18 साल है, दूसरे की उम्र 16 साल है।
दोनों लड़कियों का शव मिलने के तुरंत बाद घर वाले और गाँव वाले पुलिस पर सवाल उठाने लगे। लड़कियों के घर वालों का कहना यह था कि प्रशासन सच छिपाने की कोशिश कर रहा है, यह खुदकुशी नहीं हत्या है। दोनों लड़कियों के पिता का एक समान कहना था कि उनके शरीर पर चोट के निशान हैं। अगर उन्होंने खुदकुशी की तो फिर बेल के कांटे के निशान उनके शरीर पर कहां से आए? उनका सवाल तो यह भी था कि आखिर दो लड़कियां एक ही दुपट्टे से कैसे बंद कर खुदकुशी कर सकती हैं। इसके अलावा परिवार ने यह भी आरोप लगाया कि उन्हें शव ठीक से देखने भी नहीं दिया गया। हड़बड़ी में इन लड़कियों का अंतिम संस्कार भी कर दिया गया।
हाँ, ये हत्या का आरोप है, ये तो निश्चित है।
निश्चित हत्या हुई है।
हाँ हाँ, ये तो निश्चित है कि हत्या का आरोप इसलिए है कि पहले लड़की साठ किलो की, एक चालीस किलो की है, तो एक ऊपर नीचे कैसे हो सकती है? मतलब जिसका वजन ज़्यादा है वो ऊपर है, जिसका कम है वो नीचे है। दूसरी बात उसके पैर में चोट का निशान है, कांटे भी जब हम देखे हैं कांटे भी लगे थे और वहाँ ये मुझे दिखाया गया है कि कोई भी चोट का निशान नहीं है, बेल्ट बेल्ट के निशान भी पड़े हुए हैं।
तुमने ये पता कर ली, इन्होंने फांसी लगा ली, अपने आप खुशी से मर गई। और इनके जो चोट के शरीर में निशान है, जेका मैंने लगाए, बेंटन के निशान है, शरीर में कांटे चुभे हुए हैं, बेल के बेल के कांटे आप जानते कितने बड़े होते हैं, इतने इतने लंबे होते बेल के कांटे, दो दो इंच के, एक एक इंच के। नहीं, हमें देखने नहीं दिया, जब नहीं देखने दिया।
आपने दोनों मृतक लड़कियों के पिता की बात सुनी। ये बयान उन्होंने शव मिलने के तुरंत बाद दिया था, जिससे वो अब मुकर चुके हैं। लेकिन प्रशासन शुरू से कह रहा है कि यह आत्महत्या का केस है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक दोनों लड़कियों के शरीर पर ना तो चोट के निशान है, ना ही कोई रेप की पुष्टि हुई है। दोनों की मौत की वजह दम घुटना बताया जा रहा है।
दो बच्चियां थीं, ये कायमगंज क्षेत्र की थी, तो इस इनका पोस्टमार्टम हुआ है और हमने पैनल से कराया। डॉक्टर विकास पटेल और डॉक्टर मान सिंह, ये दो पैनल में थे। वीडियोग्राफी कराई पुलिस ने और इसमें जो निकला है asphyxia due to antemortem hanging, ये निकला है।
सेक्सुअल असॉल्ट की या मारपीट की कोई
नहीं, ऐसा ऐसा कुछ नहीं, ना ना कुछ नहीं, कहीं कोई बॉडी निशान नहीं, कुछ नहीं है ऐसा, केवल हैंगिंग है।
केवल हैंगिंग है। और उसके लिए कोई स्लाइड आपने सुरक्षित की?
हाँ, बाकी मैंने बाजार ने स्लाइड ले ली, वो उसको दी जा रही है फॉरेंसिक लैब के लिए।
फर्रुखाबाद के एसएसपी ने भी IndiaTV से बातचीत में यही बातें दोहराई। उन्होंने कहा कि अब तक की जांच में ये आत्महत्या का केस लग रहा है। फर्रुखाबाद के एसएसपी ने इन आरोपों से भी इनकार किया कि पुलिस ने दोनों का अंतिम संस्कार जल्दबाजी में किया।
तो जब ये सूचना मिली इन दो लड़कियों के वहाँ पेड़ से लटके जाने की जो सूचना मिली, पुलिस ने फ़ौरन मौके पे पहुँच करके सीन ऑफ क्राइम को प्रोटेक्ट किया, फोरेंसिक की टीम बुलाई गई, घर वालों को बुलाया गया और उन सब की रजामंदी से शवों को नीचे उतार करके जो विधिवत कार्रवाई थी पंचनामा की, उनकी मौजूदगी में वो कराई गई। और फिर पोस्टमार्टम भी इसका हम लोगों ने बात करके पैनल से कराया और वीडियोग्राफी के समक्ष कराया ताकि किसी तरह का कोई डाउट ना हो। और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से स्पष्ट है कि उसमें कोई एंटी मॉर्टम इंजरीज बॉडी पे नहीं है, एंटी मॉर्टम हैंगिंग है विच नोट्स सुसाइड, आत्महत्या की तरफ। इसके विषय में काफ़ी डिटेल में हमारी सीएमओ से भी बात हुई है। सीएमओ साहब ने भी अपने इस आशय का एक आ, आ, उनका इंटरव्यू के कोई ले रहा था, उसमें भी उन्होंने ये बात स्पष्ट रूप से कही है। घटना के हर पहलू की जांच हम लोग कर रहे हैं, क्या हुआ, कैसे हुआ। घर वालों की तरफ से भी जो आप कह रहे हैं कि ये आरोप लगाए गए हैं वो आरोप गलत हैं। उसके बारे में एक क्लैरिफिकेशन के घर वालों का एक वीडियो हम लोग को उपलब्ध हुआ है, जिसमें उन्होंने उसके फादर ने साफ साफ कहा है कि इस तरह के जो भी आरोप पुलिस पे लगाए जा रहे हैं वो गलत हैं। किसी ने बॉडी को ज़बरदस्ती अपने पास नहीं रखा, न कोई क्रिमेशन का उनके ऊपर दबाव था। जो कुछ भी उन्होंने किया अपने मर्जी से किया है।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट और पुलिस की सफाई के बावजूद ये सवाल अपनी जगह बना हुआ है कि एक ही फंदे से दो लड़कियां कैसे खुदकुशी कर सकती हैं। अगर वे खुद पेड़ पर चढ़ी तो उनके पैर में मिट्टी के निशान क्यों नहीं थे? लेकिन पुलिस को उम्मीद है कि घटनास्थल से मिले हुए मोबाइल फोन और एक सिम कार्ड इस केस की गुत्थी को सुलझा सकते हैं। पुलिस को घटनास्थल से एक मोबाइल फोन मिला है, जबकि एक लड़की के पास से एक सिम कार्ड मिला है। पुलिस ने इन्हें फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया है। साथ ही घटनास्थल से मिले हुए मोबाइल के कॉल डिटेल की जांच की जा रही है। फर्रुखाबाद के बाद ही अब बात उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की भी, जहां नकली नोट छापने वाले मदरसे का खुलासा हुआ है। मदरसा जहां बच्चों को तालीम दी जाती है, मदरसा जहां छात्रों को धर्म के बारे में सिखाया जाता है, लेकिन अब मदरसे में नकली नोट छापने का काम चल रहा है। मदरसे की आड़ में फेक करेंसी का गोरख धंधा चल रहा है। इस बात का इस बात का खुलासा प्रयागराज पुलिस ने किया है। प्रयागराज पुलिस ने जामिया हबीबिया मदरसे से चार लोगों को गिरफ्तार किया, साथ ही नकली नोट छापने वाली मशीन भी बरामद कर ली गई है। पुलिस ने एक लाख तीस हजार रुपए की फेक करेंसी बरामद की। खास बात यह है कि ये सारी फेक करेंसी सौ सौ रुपए की है। पुलिस ने नकली नोट छापने के मामले में जिन चार आरोपियों को गिरफ्तार किया, उनमें से दो ओडिशा के रहने वाले हैं और लंबे समय से मदरसा में रहकर ये रैकेट चला रहे थे। आरोपी नंबर एक जाहिर खान, जो पूरे रैकेट का मास्टरमाइंड है। आरोपी नंबर टू मोहम्मद तफ, तफसीरुल आफरीन, जो कि मदरसे का मौलवी और प्रिंसिपल है। आफरीन ने ही मदरसे में इन्हें अलग से कमरा दे रखा था, जहां से ये सारा काम हो रहा था। जिन दो और आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, उनका नाम है मोहम्मद अफजल और मोहम्मद शाहिद। इन दोनों का काम मार्केट में नकली नोटों को खपाने का था। आइए अब आपको बताते हैं मदरसे में जिन नकली नोटों की छपाई होती थी उन्हें मार्केट में कैसे खपाया जाता था। दरअसल गैंग का सदस्य 300 से तीन सौ के नकली नोट के साथ 100 का असली नोट देता था।
जो गैंग के मेंबर लोकल मार्केट में खपा देते थे। सौ रुपए का नोट होने की वजह से लोगों को शक भी नहीं होता था। पुलिस के मुताबिक पंद्रह हजार असली नोट के बदले पैंतालीस हजार के नकली नोट दिए जा रहे थे, जहां पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई की। फिलहाल पुलिस चारों आरोपियों से पूछताछ कर रही है, इससे उनके नेक्सस का खुलासा किया जा सकेगा।
थाना सिविल लाइन पुलिस टीम के द्वारा एक नकली नोट बनाने वाली जो गैंग है उसके चार सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। चार अभियुक्त जो हैं उसमें मोहम्मद अफजल, मोहम्मद शाहिद, जाहिर खान और मोहम्मद तफसीरुल आरिफीन, ये चारों लोग इन्वॉल्व थे। ये एक मदरसा जामिया हबीबिया है अतरसुइया में और इसी में ये पूरा रैकेट चल रहा था। जो मोहम्मद तफसीरुल हैं ये इसी मदरसे के मौलवी प्रिंसिपल थे और जाहिर खान जो इसका मेन मास्टरमाइंड है, दोनों ये उड़ीसा के रहने वाले हैं। पिछले पाँच छः साल से इसी मदरसे में ये दोनों रह रहे थे और इनके द्वारा ये जो नकली नोट बनाने की जो कार्रवाई इनके द्वारा यहाँ पे की जा रही थी। और इस मदरसे में अलग से इस प्रिंसिपल ने इनको रूम दे रखा था। वहीं पे सारा प्रिंटिंग का काम, फिनिशिंग का काम, कटिंग का काम वहीं पे होता था और वहीं पे ये नोट तैयार करके फिर मार्केट में बेचने के लिए लेके जाते थे। जो इनसे बरामद हुआ है उसमें तेरह सौ हंड्रेड रुपीज़ डिनोमिनेशन के फेक इंडियन करेंसी नोट्स जो हैं वो मिले हैं। उसके साथ साथ टू थर्टी फोर जो पेजेस मिले हैं जिन पे इन्होंने ये जो fake Indian currency notes print कर रखे थे। प्रिंटर मिला है, हाई क्वालिटी जो स्कैनर है जिसको यूज़ करते थे वो मिला है और अन्य डिवाइसेस भी मिली हैं जिससे कि ये फेक इंडियन करेंसी नोट वहाँ पे तैयार करते थे। तो जो मदरसा है इसका प्रिंसिपल इसमें पूर्णतः इन्वॉल्व था, उसने अलग से रूम दे रखा था और वही सारा इनको फैसिलिटेट करता था। सारा जो मास्टरमाइंड था वो जाहिर खान था। अन्य जो दो लड़के मोहम्मद अफजल और मोहम्मद शाहिद, ये मार्केट में इस पैसे को बेचने या उसको यूज़ करने के लिए ये दोनों इसमें गैंग में इन्वॉल्व थे।
अब खबर राजस्थान के भीलवाड़ा से, जहां 25 अगस्त को एक मंदिर के बाहर गौवंश की कटी हुई पूंछ मिलने के बाद बवाल हो गया था। पुलिस ने इस मामले में मुख्य आरोपी बबलू शाह को गिरफ्तार कर लिया है। बबलू शाह पर मंदिर के बाहर एक गाय की कटी हुई पूंछ फेंकने का आरोप है। आरोपी की तलाश के लिए पुलिस की टीम अलग-अलग जगह पर दबिश दे रही थी। मंदिर के आसपास लगे हुए 500 सीसीटीवी कैमरे को खंगाला गया। मोबाइल की बीटीएस डेटा को भी एनालाइज किया गया। तब कहीं जाकर बबलू शाह पुलिस के हत्थे चढ़ा। पुलिस ने आरोपी के पास से गौवंश की पूंछ काटने वाला चाकू, वारदात के वक्त पहने हुए कपड़े भी बरामद कर लिए हैं। मंदिर के बाहर गौवंश की कटी हुई पूंछ मिलने के बाद से हिंदू संगठन खासे आक्रोशित थे। हिंदू संगठन से जुड़े हुए लोगों ने आरोपी की गिरफ्तारी की मांग को लेकर एक बड़ा धरना भी दिया, प्रदर्शन भी हुआ।
अब आरोपी बबलू शाह पुलिस की गिरफ्त में है। ये बबलू शाह की तस्वीर है। आखिर बबलू शाह ने भीलवाड़ा को अशांत करने का प्लान क्यों बनाया, ये सवाल तो आपके भी मन में आया होगा। या ऐसा उसने किसी के कहने पर किया? पुलिस इन तमाम सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश कर रही है। मंदिर परिसर में गाय की कटी हुई पूंछ 25 अगस्त को मिली थी। इसके तीन दिन के अंदर 28 अगस्त को मुख्य आरोपी बबलू शाह पुलिस के हत्थे चढ़ गया। आइए आपको सीसीटीवी की वो तस्वीर दिखाती हूं जिसके चलते आरोपी बबलू शाह पुलिस की गिरफ्त में आया है। दरअसल पुलिस के पुलिस ने सबसे पहले मंदिर के आसपास लगे हुए करीब 500 सीसीटीवी कैमरेज का पूरा फीड, पूरा डेटा खंगालना शुरू किया। संदिग्ध की लिस्ट बनाई गई। वारदात के समय आरोपी बबलू शाह मंदिर के पास नजर आया। उसने अपना मुंह ढका हुआ था, लेकिन पुलिस की मुस्तैदी के चलते बबलू शाह अब सलाखों के पीछे है। आपको बता दें, बबलू शाह के पिता का नाम निशाद मोहम्मद है। अब बबलू शाह की गिरफ्तारी हो चुकी है। अपना चेहरा छिपाकर वो घूमता हुआ नजर आ रहा है। पुलिस आखिर आरोपी तक कैसे पहुंची? सीसीटीवी की मदद से बबलू शाह पुलिस के शिकंजे में कैसे चढ़ा? कितनी टीमों ने इस केस को सॉल्व करने के लिए दिन रात एक की? आइए आपको बताते हैं।
भीलवाड़ा शहर में गौवंश संबंधी जो घटनाक्रम हुआ था उस पर थाना कोतवाली पर प्रकरण पंजीबद्ध हुआ। दस टीमें गठित की गई। इन विशेष टीमों ने दो दिन तक लगातार मेहनत कर करीब 500 सीसीटीवी कैमरे खंगाले और ह्यूमन इंटेलिजेंस डेवलप किया। अन्य इन्वेस्टिगेशंस के सारे जो संसाधन तरीके थे उनको अपनाते हुए आज इस घटना का मुख्य अभियुक्त बबलू शाह निवासी हुसैन कॉलोनी शास्त्री नगर भीलवाड़ा को गिरफ्तार किया गया है और घटना में प्रयुक्त चाकू और कपड़े भी बरामद किए गए हैं। साथ ही इस घटना से संबंधित चार अन्य संदिग्ध व्यक्ति भी हिरासत में लिए गए हैं और उनकी भी भूमिका के बारे में जांच की जा रही है। प्रकरण में विशेष टीम जो गठित की गई है उसके द्वारा बहुत ही गहन और विस्तृत अनुसंधान जारी।